तो चलते हैं अपनी मुर्गियों की तरफ। हमने मुर्गी जो इस समय शाम के समय हमने खोल दी है और एक जोड़ा हमने जो है इसमें लगा रखा है कि मैं चाहता हूँ कि मेरा मुर्गा ना कहीं बावला ना हो जाए। बावला मतलब जो है ऐसी जो मुर्गियों में लगा रहता है, मुर्गियों में पड़ा रहता है, तो इसमें एक रेत मैंने रेत भर दिया है, जैसे गर्मियों का मौसम हो रहा है, और इसे एक मुर्गी के साथ छोड़ रखा है, सिर्फ सिर्फ ये इस मुर्गे से जो है जोड़ बनाए रखे। ये मेरा गलवा मुर्गा, ठीक है, ये थोड़ा सा मद्रासी क्रॉस में है, ठीक है। तो मैं बता दूं ये मैंने क्यों लगा रखा है जोड़ में, मैं अभी खोलता हूँ इसे यहाँ से, चलो भी बाहर निकलो। ये जो मुर्गी गई है, ये मुर्गा, वो जो मुर्गी मैंने इसके साथ लगा रखी है उसका तो सिर्फ ये है कि उसके जो भी बच्चे निकलते हैं वो अच्छी लंबी हाइट के होते हैं, बहुत कम समय में बहुत अच्छी हाइट ले लेते हैं। मुर्गी का तो ये अच्छा, बहुत अच्छा उसमें काम है अंदर। और इस मुर्गे का जो मैं बता रहा हूँ आपको, ये मुर्गा जो है सिर्फ इसका है कि ये ना एक जब ये हम इसे गेम में छोड़ते हैं, लड़ाई में छोड़ते हैं, तो जो है ये बहुत अच्छे पैर मारता है, सामने के पैर मारता है। और, और जो है ना इसमें जो सारे कनपट्टी के पैर होते हैं, सिर के ऊपर खोपड़ी के पैर मारता सगले। इसमें ना ये, ये खूबी है थोड़ा सा, तो मैंने इसे अलग मुर्गी के साथ जो है लगा रखा है। पैर सारे खोपड़ी से ऊपर के होंगे, खोपड़ी के पैर मारता सारे और सामने के मारता है, ठीक है। अब जैसे कि मैंने इसे जोड़ पर डाल भी रखा है, ये रहा, ये जो अंडा है इस मेरे इस, इस दोनों की जो क्रॉसिंग का है, मैटिंग का है, ये इसका अंडा है। अंडे तो इस समय मेरे पास हो रहे हैं पाँच छः। मैं अंडे बहुत जो ये अच्छे अंडे हैं, बच्चे इनके जो निकलेंगे बहुत ही अच्छे निकलेंगे। तो मैंने एक लकड़ी बना रखी है इसी तरीके की जो अंडा को आसानी से निकाल लें। यदि आप देख पा रहे होंगे ये वाली, ये कुछ जो है चमचा टाइप की इस तरीके की जो एंगल सी, ये मैंने जो इस तरीके की जो है लेकिन लकड़ी है ये, ये वाली। तो ये मैं इसमें जो है इसे इस तरीके से फंसा लूँगा अंडे को, ये ऐसे खड्डे में पड़ा। तो दोस्तों इस तरीके से अंडा को हमने फंसाया और हमने यहाँ को अपने पास को जो है खींच लिया। इस तरह को जो हम इसे खींच लेंगे और अपने पास को बुलाकर यहाँ पर जो हम इस तरह से उठा लेंगे। बिठानी है तो आपको ना एक ऐसा एक दड़वे का इंतजाम करना पड़ेगा, केज का इंतजाम करना पड़ेगा। ये जो आप देख पा रहे हैं ये जो है काफ़ी बड़ा है, ये तीन बाई तीन का है। ये जो आप दड़वा देख पा रहे हैं ये वाला, ये है तीन बाई तीन का। आप जो है इस तरीके का बना लें। इसमें जो है ना मुर्गी को बिठाना है आपको उस कोने में, बिल्कुल लास्ट वाले कोने में बिठाना है। और हो सकता है ना उसमें बिठाना आपको वो जो होता है टोकरी, ये छोटी सी टोकरी जो हमारे टोकरी होती है, छोटी सी टोकरी में बिठाएं, या इस तरह की कोई आपके पास ये प्लास्टिक की टोकरी है, ये भी जो फलों के मिलती है, ये मैंने कबूतरों के लिए बांध रखी है, कबूतर के बच्चे इन यहाँ के जो है ना, कबूतर बैठते हैं जंगली और बच्चे निकालते हैं, ठीक है। तो भाई इस आपको जो ना इस तरीके का जो है आपको एक दड़वा बना लेना है, केज बना लेना है, ताकि मुर्गी इसमें जो एक छोटे नरमादीन छोड़ रखे हैं मैंने बच्चे, ठीक है। तो मेरे भाई इसमें ना कोने में आप टोकरी में बिठाएँ ताकि मुर्गी ना आप एक हवा का आवागमन रहेगा। यहाँ पर एक यहाँ पे जाली है और इसकी इस तरफ जाली है, मैं दिखा दूँ आपको, इस तरफ इस तरफ जाली है और ऐसे ही उस तरफ जाली है, चार और ऊपर ऊपर से भी जाली है। तो इसमें ना कुत्ते और बिल्ली का बिल्कुल सेफ रहेंगे हमारी मुर्गी, किसी बात की जो एक जो है वो टेंशन नहीं लेने की जा या एक वो हो जाती है स्ट्रेस में आती है, डर डर जाती है हमारी मुर्गी। तो इस तरफ भी जाली है और इस तरफ भी जाली है और मैं दिखा दूँ आपको इस तरफ भी जाली है। तो बिल्कुल हवा का आवागमन है। ऐसे मौसम में जो है मुर्गी को भी आप बिठा सकते हैं। तो मुर्गी के अंडे मेरे पे इस समय जो है सात आठ अंडे मुझ पे हो गए हैं इस वाले जोड़े के, लेकिन मैं जो है उन्हें मुर्गी को जो है कुड़क पे नहीं बिठाऊंगा क्योंकि मौसम चल रहा है बहुत ख़राब मौसम चल रहा है इस समय जून का, ठीक है। तो इस जून के महीने में, जून जुलाई के मौसम में ना लू चलती हैं, बिल्कुल ड्राई खुश्क हवा चलती हैं, इसमें जो है ना तन्नक भी जो है नमी नहीं रहती हवा में। तो जब हमारी मुर्गी कुड़क मुर्गी अंडे के ऊपर बैठेगी अंडे हैच करने के लिए, तो जो अंडे को जो मुर्गी बैठती है तो वो इक्कीस अठारह दिन बाद जो है ना ह्यूमिडिटी के कारण जो है ना वो चोंच मारने लगे हैं छोटे चूजे और अंडा उनसे क्रैक होने लगा धीरे धीरे। चूजा जो बाहर निकल जाता है अंडे के सेल को तोड़कर, वो मैटर करता है ह्यूमिडिटी के ऊपर। यदि हमारी मुर्गी में को अंडे हैच करते समय, कुड़क बैठते समय अच्छा टेम्परेचर भी प्रॉपर मिला है और ह्यूमिडिटी भी ठीक ठाक मिली है अंडों को, तो हमारे सभी अंडों में चूजे बनेंगे और जो है वो अपने जो है समय के अनुसार जो वो अंडे तोड़कर बाहर निकल जाएंगे ह्यूमिडिटी के कारण, ठीक है। और यदि मौसम है ड्राई वाले खुश्क हवा के, जैसे कि आजकल के मौसम चल रहे हैं, बिल्कुल ख़राब मौसम चल रहे हैं, तो ऐसे में जो है ना ह्यूमिडिटी तो खैर भूल ही जाओ, टेम्परेचर तो खैर उन्हें बॉडी टेम्परेचर तो मिल जाएगा, लेकिन जो है क्या है आजकल के मौसम चल रहे हैं बिल्कुल ड्राई खुश्क हवा है बिल्कुल, तो उसमें नमी भी नहीं है, तो उन्हें ह्यूमिडिटी मिले या ना मिले तो अंडे बच्चे ना अंदर ही जो ठस हो जाकर रहते हैं। आपने कभी बार भी कितनी बार भी जो है अपने शौक में इस तरह का जो माहौल जो है शौक दे जो परिस्थिति ऐसी आई होंगी, ऐसी घटना घटी होंगी कि हमने चूजे तो बन जाते हैं लेकिन वो अंडे में ही जो ना वो ठोस हो जाते हैं अंडे, और जो है अंडे में से चूजा जो ना अंडे को तोड़कर सेल को तोड़कर बाहर नहीं निकल पाता, वो ह्यूमिडिटी के कारण होता है, ठीक है दोस्तों। तो मेरा कहना यह है कि आप बिठा सकते हैं वो मुर्गी के नीचे अंडे रख सकते हैं अंडे हैच के लिए, लेकिन जो ना मौसम इस समय ख़राब चल रहे हैं, आप ना बिठाएं तो ही बेहतर रहेगा। दो चार महीने और जो आपको आराम करना पड़ेगा। जैसे ही हमारे सितंबर अक्टूबर नवंबर के महीने आएंगे, आप जो है आप फिलहाल जो है अपने शौक को पूरा करने के लिए आसपास के गांवों में जाएं, अच्छा पेड़ ढूंढें, अच्छा पेड़ लगाएं, मादीन और नर जो अच्छा लाएं। खूब समय है आपके पास चार महीने का, तो थोड़े से पैसे खर्च करें, अच्छी चीज़ महंगी मिलती है तो शौक को पूरा करने के लिए, और वहीं पर जो ना जोड़ लगाएं अच्छे प्यारे से, अच्छे से अच्छा कुछ खवाएं उन्हें पिलाएं, ताकि वो थोड़ा जो कमजोरी या वीकनेस आ रही है तो वो कंप्लीट हो जाए। दोस्तों ये कुछ जानकारी थी, उम्मीद करता हूँ जानकारी अच्छी लगी होगी, बढ़िया लगी होएगी। यदि आप भी मुझसे कुछ कहना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें, मैं उसका उत्तर वीडियो के माध्यम से जरूर दूंगा। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। दोस्तों वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।